love scenery एक चाइनीज़ ड्रामा है जिसमें लू जिंग नामक एक गेमर के बारे में एक रोमांटिक कहानी है। गेमर होने के अलावा लू जिंग को रिसर्च और कंप्यूटर टेक्नोलॉजी से जुड़ी चीज़ों में भी रुचि है। इतना ही नहीं, लू जिंग को मनोविज्ञान में भी दिलचस्पी है क्योंकि वो अक्सर अपने आसपास के लोगों के व्यवहार को देखते रहते हैं। ये सभी आदतें लू जिंग को एक आदर्श इंसान बनाती हैं। हालाँकि, अपनी पूर्णता के पीछे लू जिंग को वास्तव में महिलाओं के साथ बातचीत करना पसंद नहीं है। लू जिंग बोलने में शांत हैं। दूसरी ओर जूलियांग चेन एक मधुर आवाज़ वाली एक खूबसूरत गायिका है। जूलियांग चेन भी अपने प्रशंसकों के बहुत करीब हैं। एक दिन एक पुरस्कार समारोह में लियांग चेन को इस कड़वे तथ्य का पता चला कि उसका प्रेमी उसे धोखा दे रहा था। इससे भी अधिक कड़वी बात यह है कि लियांग चेन का प्रेमी संगीत इंडस्ट्री में अपने अपोनेंट के साथ धोखा कर रहा है। लियांग चेन की जानकारी के बिना लू जिंग अपने द्वारा विकसित किए जा रहे गेम एप्लीकेशन में ध्वनि प्रभाव के रूप में लियांग चेन के गाने का उपयोग करता है। तब से लियांग चेन का पुराना गाना, जो शुरू में धूम मचा नहीं रहा था, आखिरकार वायरल हो गया है। लियांग चेन को तब खेल के लिए एक मॉडल के रूप में चुना गया। उस समय लियांग चेन अंततः लू जिंग से मिले। हालाँकि लियांग चेन गेम खेलने में अच्छा नहीं निकली। इसे महसूस करते हुए लियांग चेन ने गेम खेलना सिखाने के लिए मदद मांगी। इसके बाद लियांग चेन का परिचय लू जिंग से हुआ, जो अंततः चैट एप्लीकेशन पर दोस्त बन गए। धीरे धीरे वे एक दूसरे के साथ अधिक सहज हो गए। अंततः लियांग चेन को पता चला कि लू जिंग उनके प्रशंसकों में से एक थी। कहानी आगे बढ़ती है और वे दोनों एक दूसरे से प्यार करने लगते हैं और कहानी इसी तरह आगे बढ़ती है।